Hello students, पिछले 3-4 सालों से एक मुद्दे के ऊपर कहीं सारी hearings या फिर में कहीं सारे petitions जो हैं वो कोट में लगाया जा रहे हैं और वो है neat exam से संबंदित और वो है neat exam के अंदर upper age limit होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए कुछ तो पक्ष में हैं और कुछ भी पक्ष में हैं तो age limit ज नहीं है लेकिन कहीं सारे students या कहीं सारा तबका जो है वो उसके विपक्ष में हैं वो कह रहे हैं कि सर ऐसा मत करो अपर age limit जो है वो रखनी चाहिए और कुछ कह रहे हैं कि रहने ही मत दो तो ऐसे कहीं arguments जो हैं उनके बीच में आज Supreme Court जो है उस पर फैसला सुनाने वाला है कि need exam में finally upper age limit जो है वो category wise कितनी होगी होगी या नहीं होगी तो हम सब उसका इंतजार कर रहे हैं और यह information आप के पास में पहुचनी चाहिए क्योंकि आप need exam देने जा रहे हैं तो आपको भी इस बात का पता होना चाहिए Students comment box में हमें ये बताईए कि आप क्या समझते हैं कि limit होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए अगर होगी तो यंगsters को मोगा जादा मिलेगा और अगर नहीं होगी तो जो deserving candidates हैं जो डॉक्टर बनने का एक खौप देखकर के बेटे हुए हैं किसी conditions की वज़े से वो नहीं कर पा होंगे तो आप हमें बताईए आपके according क्या होना चाहिए अपर एज लिमिट होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए तो बिल्कुल आपके comments का में इंतजार करूंगा और उसके ओपर reply करूंगा thank you so much ऐसे कहीं सारे informative वीडियो इस चैनल पर मिलते हैं आपको उसके लिए चैनल क को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस करके रख दो ओके मिलते हैं comment box में thank you so much बाइब